हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आप अपनी स्किन को गोरा करने के लिए बहुत बहुत महंगी महंगी क्रीमें यूज में लेते हैं, बट उसका कोई अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पाता है और आपके चेहरे पे, आपकी स्किन के ऊपर एलर्जी भी हो जाती होंगी, क्योंकि दोस्तों हर किसी की स्किन को ही बहुत ज़्यादा जो क्रीम लगाते हैं वो सूट नहीं कर पाती हैं, तो हमारी स्किन पे एलर्जी भी हो जाती है। बट आप सुंदर बनने के लिए, सुंदरता के लिए बहुत महंगी महंगी क्रीमें भी लगाते हैं, छाइयाँ ख़त्म हो जाएं, दाग धब्बे स्किन के चेहरे के ख़त्म हो जाएं। तो दोस्तों video पूरा एंड तक देखना। तो आज हम आपको ऐसी चीज़ बताएंगे जिससे अपना पूरी पूरी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर सकते हैं, पूरी तरीके से आप अपने दाग धब्बे दूर कर सकते हैं, वो भी एकदम हमेशा के लिए। दोस्तों आप क्रीम पाउडर बहुत महंगे महंगे लगाते हैं, क्योंकि दोस्तों सुंदर दिखना सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, गोरा कलर होना सभी को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने लिया है टमाटर। टमाटरों में, टमाटर में दोस्तों ऐसे बहुत ज़्यादा ऐसे प्रोटीन के तत्व पाए जाते हैं जो कि हमारे स्किन के लिए ही बने हैं। ये इसको अगर सही तरीके से आप इस्तेमाल करते हैं तो आपकी स्किन बेदाग बन जाती है, आपकी स्किन पे कोई भी निशान नहीं रहेंगे, जैसे आपकी छाइयाँ हैं, किसी भी प्रकार के दाग धब्बे हैं, या बरसों से जमी हुई मेल है, या बरसों से जमा हुआ कालापन है, गर्दन का है, आंखों के नीचे काले घेरे जम जाते हैं, चेहरे पर रूखा, हाथ पैर रूखे रूखे रहते हैं, अच्छे से ग्लो नहीं कर पाते हैं, चमक नहीं आ पाती है, बिल्कुल सूखे सूखे से रहते हैं, बिल्कुल बेजान जैसे। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने जो टमाटर लिए थे वो रेड कलर के आपको टमाटर लेना है। तो बिल्कुल जो आप जब टमाटर लें तो बिल्कुल रेड टमाटर होना चाहिए, बिल्कुल लाल टमाटर होना चाहिए पका हुआ। तो उसका हमें फेस पैक किस तरीके से बनाना है वो बताएंगे। और दोस्तों आप video पूरा एंड तक देखेंगे तो पूरी जानकारी अच्छे से मिलेगी आपको। और दोस्तों आप जैसे पार्लर जाते हैं, महंगी महंगी फेशियल भी करवाते हैं, बट उसका एक महीने से ज़्यादा रिजल्ट नहीं हमें मिलता है। बाद में हमारी स्किन ये हो जाती है कि हमारी स्किन लूज हो जाती है उससे, और आपके जो छाइयाँ ज़्यादा दिखना स्टार्ट हो जाती हैं, ग्लो नहीं कर पाता है। बट जो मैं चीज़ बता रही हूँ वो नेचुरल चीज़ें हैं, तो उससे नेचुरल तरीके से आपकी स्किन के ऊपर ग्लो रहेगा, साफ रहेगी। और यहाँ पे बात करते हैं हल्दी की। तो हल्दी हमारी सुंदरता की एक जान है, सुंदरता के लिए, हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छी है। क्योंकि दोस्तों जब शादी होती है तो शादी में भी हमें हल्दी का यूज़ तो करते हैं, दुल्हन को हमें हल्दी का लेप, हल्दी का उपटन लगाते हैं, क्योंकि हल्दी को सभी जानते हैं कि हल्दी हमारे चेहरे के लिए, हमारी बॉडी को चमकाने के लिए, हमारी बॉडी को साफ गोरा करने के लिए हल्दी कितना अच्छा मानी जाती है। तो यहाँ पे मैंने लिया है टमाटर पे इस तरीके से हल्दी आपको लगाना है, क्योंकि दोस्तों शादी में तो आप उपटन बनाते हैं हल्दी डाल करके, तो हल्दी स्किन के लिए, स्किन को साफ करने के लिए, स्किन को गोरा बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। तो दोस्तों थोड़ी हल्दी हम और लेंगे।
और हल्दी हमारी घर की होनी चाहिए, बाहर की मार्केट की हल्दी मिलावट की हो सकती है, बट आपको बिल्कुल ताज़ा हल्दी लेना है, घर की हल्दी लेना है। यहाँ पे मैंने लिया है कोलगेट। कोलगेट में हमारे को यही वाली टूथपेस्ट लेना है, क्योंकि हमें दूसरी वाली कोलगेट नहीं लेनी है, क्योंकि इसमें वाइट कलर की होता है। तो इसमें इतने ज़्यादा इतने ज़्यादा अच्छे प्रोटीन पाए जाते हैं ना कि हमारी ये स्किन के लिए बहुत ज़्यादा साफ़ करने में अच्छी रहती है, क्योंकि ये कालापन गंदगी को हटाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम करती है। अगर आपको नोज पे थोड़ी सी कील है, मुआस जैसे कील टाइप की हो जाती हैं, ब्लैक डार्क हो जाते हैं, तो उसको दूर करने में भी जो कोलगेट है बहुत ही अच्छा माना जाता है। हाथ पैरों पे लगाने के लिए, हाथ पैरों को स्किन को लगाने के लिए, हाथ पैरों की गंदगी दूर करने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है ये। तो यहाँ पे मैंने कोलगेट इस पे लगा लिया है, देख सकते हैं। तो अब हमें करना क्या है, इसमें थोड़ा सा एक चीज़ हमें लास्ट में और डालनी है, क्योंकि दोस्तों इस तरीके से अगर आप अपने स्किन के ऊपर फेस पैक बना के लगाएंगे, अगर आपको जैसे कोलगेट नहीं सूट करती है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है गुलाब जल। गुलाब जल हमें स्किन के ऊपर लगाना ही चाहिए, क्योंकि गुलाब जल बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं गुलाब जल से। तो अब हमें हाथ पे इसको अप्लाई करना है, लगाना है इस तरीके से। तो यहाँ पे आपको मैं तुरंत इसका जो रिज़ल्ट है तुरंत देखने को मिल जाएगा। इसका इतना अच्छा रिज़ल्ट है मिलेगा ना, आपके हाथ पैर इससे चमकना स्टार्ट हो जाएंगे नेचुरल तरीके से, कि आप जो क्रीमें लगाते हैं महंगी महंगी वो लगाना भूल जाएंगे और आप नेचुरल तरीके से अपने स्किन ऐसी हो जाएगी जैसे बच्चों की स्किन नहीं हो जाती, बिल्कुल कच्ची स्किन, बिल्कुल साफ़ सुथरी स्किन और एकदम जैसे ग्लो करने वाली स्किन हो जाएगी। बिल्कुल आपके जो चेहरे पे, जो ये हाथों पे, हाथ पैरों पे, चेहरे पे, इसको चेहरे पे भी लगाना है। तो जो भी दाग धब्बे हैं, कील मुहासे के किसी भी प्रकार के दाग धब्बे हैं, वो आपके निकल के बाहर आ जाएंगे और स्किन इतना ज़्यादा चमकदार हो जाएगी ना कि आप खुद भी हैरान रह जाएंगे कि नॉर्मल ऐसी चीज़ों से अपनी स्किन को इतना साफ बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से लगा लिया है। मैंने इसको एक मिनट के लिए मसाज करने के लिए छोड़ा है, देख सकते हैं। तो एक मिनट के लिए इसकी अच्छी तरीके से मसाज देनी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छी तरीके से मैंने मसाज के मसाज कर लिया है इस तरीके से हाथ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं टमाटर को एकदम अंदर से जो गूदा होता है, टमाटर का जो रस होता है, वो पूरी तरीके से हाथों पे मलना है, इस तरीके से लगाना है। और तीन चार मिनट के लिए अच्छी तरीके से हाथ की मसाज करनी है। चेहरे पे लगाएं तो चेहरे की भी मसाज करनी है ताकि जो हमारी जो गंदगी है वो निकल जाए।
क्योंकि इससे जो जमा हुआ मैल होता है, कालापन होता है, जैसे आप धूप में जा रहे हैं, धूप में स्किन थोड़ी सी काली पड़ जाती है, हाथ पैर भी काले ज़्यादा पड़ जाते हैं, बट वो खुले रहते हैं, धूल मिट्टी जम जाती है, तो वो इससे बहुत ही अच्छी तरीके से क्लीन हो जाते हैं, बिल्कुल साफ़ हो जाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से हाथ पे लगा लिया है। तो दोस्तों इनको लगाने के बाद में आपको कोई महंगी क्रीम यूज नहीं करना है। नेचुरल तरीके से अपनी स्किन ग्लो करेगी, साफ रहेगी, बेदाग रहेगी और बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहेगी, सॉफ्ट रहेगी, बिल्कुल भी jhurriyan नहीं पड़ेंगी। बढ़ती उम्र में अक्सर होता यह है कि jhurriyan पड़ ही जाती हैं, तो काले घेरे आंखों के नीचे हो ही जाते हैं, बट इससे बिल्कुल भी नहीं होंगे, आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहेगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने धो लिया है। धोने से आपका जो हाथ है कितना क्लीन अच्छे से हो चुका है, बहुत ज़्यादा क्लीन हो चुका है हाथ। तो इस तरीके से हाथ आपका चमक, जैसे दूर से अलग से एक अलग हाथ दिखेगा। और दोस्तों एकदम जो गंदगी होती है ना हाथ पैरों की, वो पूरी तरीके से निकल जाती है। तो हमें हाथ पैरों की गंदगी, कालापनी तो दूर करना है, दाग धब्बे हैं हल्के छोटे-छोटे वो भी दूर करने हैं। तो दोस्तों video अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और इन चीज़ों से दोस्तों आपको तुरंत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, तो ज़रूर अपनी स्किन पे लगाइए, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you.